आपई प्यारे बच्चेओ वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते साथ संगत जी आज जसीं गुर्दवारा श्रीगुरु सिंग सबा बारा बंकी जो लखनाओ दे नजदीक है इस गुर्दवारा सेब दे विच बैठे हुए हैं ऐस वेले मेरे नाल ने ए छोटे छोटे बच्चे जेडे के गुर्बानी गुर्मत और अपनी विद्या दे बार पढ़ना है ते अज लोपी फिर बच्चे वो अपना क्वेस्चन अंसर शिरू करगे पहली गलता नुपता है ता डेचो जीनियस कौन कौन बनना चाहूंदा है जीनियस जेसनों आसी कह सगी है हेलो जीनियस ठीक है ता नुपता है जीनियस बच्चे यां दी सब तो पहली जीनियस लोग उन दे है उनना दी और बेस्ट कौन दे है वो पता है ओव ज़्यादा क्वेस्चन पुछ दे है जेड़ा बंदा जीनियस बंदा जाएगा ओव डफर रहिंदा जाएगा ओडफर तुसी अपनी क्लास दे बेच दो तरह दे स्टूडेंट देखे होंगे एक सौ चो सौ ले आनवाले ते एक सौ चो दास ले आनवाले है ना जी है इतना दे दुन न उन दे है न थोड़ी है क्लास दे बच्चे सौ चो सौ भी ले आनवाले उन दे है हंड़ से हंड़ नंबर लेने वाले और हंड़ से जीरो लेने वाले वी उन्दे अंड़ा लेने वाले हंदे ने ना हंदे ले हुन उन बच्चों में उन्ना दे वेच फर्क की उन्दा है अप उन्ना बच्चें दा वेचला फर्क देखिए जिनना दे नंबर जादे होंदे है वो हर चीज बड़े त्यान नाल सुनदे है ते जेड़ी चीज दी समझ नहीं लगदी वो पुछ के क्लियर कर लेंदे है ठीक है जी वो पुछ के क्लियर कर लेंदे है जो समझ नहीं लगदी ते जेड़े बच्चे जीरो नमबर लेन वाले उन्दे ऐँ वो ना ते ते आनना सुनदे आए ना इकदे को ज़ पूछ दे आ ते लिखनगे की ज़ो पूछनगे ही नी समझी नहीं आएगी लिखनगे की और मनलो दा अपां देखने हैं दो बच्चे उनना चो समार्ट केड़ा थे उनना चो डफर केड़ा है वो पता कि में देख सकते हैं मन लो दो बच्चे आने किसे जगा तो चल के ऐस कलास विच गुर्द्वारा से बाउना है ठीक है वो बच्चे चल के उस चौक दे विच पहुंच गयने ठीक है उनन उत्थो अगे उनना दोनना नू नहीं पता के रस्ता केड़ा है नहीं पता उननना दे विच्चो समार्ट बच्चा की करेगा वो किसी तो रस्ता पुशेगा और इस जगा ते आ जाएगा पर जेड़ा बच्चा समार्ट नहीं होएगा वो की करेगा उत्थों ही वापस कार मोड़ जाएगा मैंनूते रस्ता ही पता नहीं चल लिया मैं कैसे जन्दा मैं आ गया एद्दा ही करेगा ना क्योंके जेड़ा किसे तो पोच्छदा नहीं कोज ओ कदे जिंदगी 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 हैं अीं अपने parents दो पूछ सक्दीं parents मिलना ये यह इन्नी लंपी ता डिकॉल questions दी list चाहिए तहरा है मम्मी पापा एदसो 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 ask-ask-ask-ask आर्ण दी आर लिखी भी जाओ because मैं कहीना है कर लिखना क्यों जरूरिया पुछना पुछन दे ना लिखना क्यों जरूरी है मन लो मैं तानू अपना नमबर दास देखा तुसी मैं नो पुछे आ के तो हड़ा मुबैल नमबर की आ मैं अपना तानू मुबैल नमबर दास देखा डबल एट 37690192 दास देखा है ना जी सुन दिया है हां जी चलो आपने की सुनिया दस की नमबर दस्या है मैं की नमबर दस्या सारया नुजाद नहीं रहा होएगा पर आफ्टर टैन्द मिन्ट पो लजाएगा है ना जी अफ्टर टैन्द मिन्ट पो लजाएगा पर जेकर तुसी ओही नोट बोकते लेख लेंदे हो फिर भी पो लजाएगा जा नहीं फिर फोरी बरता डिकूल आ गया रैट जी फिर जदों तुसी चाहो उदों तुसी जूज कर सकते हो इससे तरह जेड़ी चीज तुसी पेरेंट असी पुछना है पेरेंट्स तों ठीक है दूसरा असी किस तो पुछना है टीचरां तों टीचर्स कोल जाओ ते टीचर्स तों में जादा तो जादा पुछो ठीक है एसे ऐसे क्वेस्चन पुछया करो कि टीचर एक है कि आप इतने क्वेस्चन लेके कहां से आते हो गल जाई आप इतने question लेके कहां से आते हो सर जे करेंगे तो क्या होगा इस काम का हमें क्या फैदा होगा एक बात जाद रखो जो तो अच्छा इस दे नाल genuine teacher भी पशाने आ जाएगा और अच्छे parent भी पशाने जाएगे जो अच्छा teacher अच्छा parent होएगा वो आपनों बताने में नराज नहीं होगा ठीक है वो खुशी नाल दसेगा हर ता डे क्वेस्चन दा अंसर देवेगा पर जेड़ा teacher जा parent गुड़ पेरेंट जा गुड़ टीचर नहीं होगे वो ता डेनाल नराज होगे पर तुसी नराज की तो डरना नहीं है गल समझाई तुसी नराज की तो डरना नहीं है भई मेरा कम है पुछना मैंनों नहीं पता ते मैं ते पुछनागा आप नहीं बताओगे तो मैं दूसरें से जाके पुछ लूँगा मान लीजिए मैं चौंक पे आगया मुझे जे पता नहीं था कि गुर्दवरा किस साइड है मुझे नहीं पता था एक बंदे से मैंने पुछा कि गुर्दवरा बैया किस साइड है उस बंदे ने मुझे नहीं बताया तो अब मैं क्या करना चाहिए मुझे दूसरे किसे तो पुछ लूँगा तुम नहीं बता रहे मैं किसी दूसरे से पुछ लूँगा ऐसे ही हमें क्या करना चाहिए पहले तो टीचर से पुछना चाहिए पेरेंट से पुछना चाहिए जेकर पेरेंट से हमें सैटिसफाइड उत्तर ना मिले तो हमें टीचर से पुछना चाहिए एक टीचर से नहीं मिला तो दूसरे टीचर से पुछना चाहिए उससे भी नहीं मिला एक्चल अंसर तो तब हमें क्या करना चाहिए एक और भी चीज़े गीजे तुसी यूट्यूब और गुगल के बारे जानते हो जानते हो ना सर्च कर सकते हो फिर उस जगा जाके सर्च करना चाहिए ठीक है? उस जगा जाके देखना चाहिए कि जो मेरा अंसर सी जो मैं पूछना चाहता था मुझे कहीं से उत्तर नहीं मिले यह इदर से ले लूँ तीसरा काम उससे भी all the best काम उससे भी all the best काम क्या है? जिस चीज़ की आपके अंदर जग्यासा है ठीक है? देखो आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ इस जगा पे कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनोंने आज के 20 साल पहले एक शोटी सी चाय की दकान खोन दी ठीक है? क्या खोले है? आज से 20 साल पहले शोटी सी चाय की दकान दो लोगों ने खोले है अफ्टर 20 एर्स एक की तो शोटी सी चाय की दकान फाइव स्टार होटल बन गई एक की शोटी सी चाय की दकान फाइव स्टार होटल बन गई 20 एर्स में परंतु दूसरा यहां पे जैसी खोली थी वहां पे वैसे ही पड़ा रहा अब दूनों में क्या फर्कोएगा एक बंदे ने आगे बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया उसके अंदर इशा थी मैं कुछ और नया करूँ कुछ और बड़ा करूँ कुछ और बड़ा करूँ वो बड़ा करता गया करता गया तो बड़ा आदमी बन गया और दूसरा था जो वो जितना कर रहा था जग्यासा ही पैदाना होई उसने कुछ किया ना अब एक बात है चाह नहीं सी उसको पता नहीं था उसके पास आइडिया नहीं था उसने नया आइडिया लेना ही ना चाया पहली तो बात आप लोग पता क्या होता है मैं एक आपको सभी को पूछता हूँ एक चीज़ चलो सभी को पूछते हैं आप बड़े हो के क्या बनेंगे डॉक्टर आप सिंगर आप डॉक्टर आप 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 क्रिकेटर आप बॉलर आप अप अची बोलिये डॉक्टर आप देखिए जैसे आप बोलते हैं ना शोटी एज में हम ये बनेंगे ठीक है सभी बोलते हैं ना ये जितने लोग आज यहां पे लेबर कर रहे हैं ना लेबर कर रहे हैं कोई सबजी का डोरा है कोई रिक्षा चला रहा है कोई आटो चला रहा है जब आपकी एज में थे ना ये भी सब ऐसे इ बोलते थे फिर पता बने क्यों नी उन लोगों ने बाद में जाके जो इसके लिए जरूरी करने वाले काम थे वो एक भी ना किया बस सोचते रहे बोलते तो रहे पर इसके लिए जो जरूरी काम था वो उनों ने किया ना की करा की ना करा और बाद में एक्चली पता क्या होता है हमारे अंदर एक चिंगारी होती है हम जितने लोग बैठे हैं ना अपने अंदर एक चिंगारी होती है चंगारी दा मतलब समझांदा कोला देखे है कदी मग दा हो या कोला जो कोला अभी आए फुल माग रहा है पठी से नकाल लिया गया है माग रहा है कोला दीरे दीरे क्या होएगा और गर्म होता जाएगा जै ठंडा होता जाएगा ठंडा होता जाएगा ऐसे हमारे अंदर की इच्छा होती है जब तो आपकी एज में होता है आना तब वो इच्छा बहुत ज़्यादा होती है सुनने की, समझने की, कुछ करने की पर जियों जियों हम बड़े होते जाते है वो इच्छा बढ़ती है जब कम होती जाती है क्या होता है काम होती जाती है मान लीजिए मैं आप लोगों को एक बात कहता हूँ चलो आपको मैं आज स्कूर्टी चलानी स्खाता हूँ खोश हो हैं के जान नहीं है चलें के सिखने के नहीं मैं कहीं नहीं स्कूर्टी चलानी चाथ और बच्चे हिंदी के भी सुनेंगे सारे इंडिया में जाएगी है पूरे वर्ल्ड में और सुनेंगे रिकॉर्ड हो रहे हैं कि पंजाबी नहीं आंदी ना क्योंकि सारी टीवी ते जाएगी यूट्यूब ते जाएगी और सारे लोग सुननेंगे ते फिर मैं जाएगी सारे तक पहुंचे सारी बच्चे उस तो फैदा ले सकाँ अब क्या है मैं आप लोगों को बोलता हूं कि मैं आपको स्कूटी चलानी सिखाता हूं आओ सिखने के लिए आप आएंगे जान नहीं आएगे जान नहीं पर जेकर मैं आपक आपको स्कूटी चलानी सिखाता हूं आएंगे जान नहीं कियों अब उनमें सिखने की कुश करने की इच्छा वो जो चिंगारी थी जो कोला था वो क्या हो गया थंडा हो गया है जो जो बंदा बढ़ा होता जाता है तो तो उसके अंदर वो चीज ठंडी पड़ती जाती है ठीक है अब अनर्जी काम हो रही है उसका सोचने का तरीका यही कारण है कि जो बड़े बड़े लोग हर बंदा कुछ ना कुछ बन सकता है जो भी चाहे ना बन सकता है मैं एक आपको शोटी सी एक्जेंपल देता हूँ बहुत शोटी सी एक इस बच्चे जैसा बच्चा था एक मेंट खड़ा हो जा सभी देखेंगे इस जितना एक लड़का अपनी मम्मी को बैठो अपनी मम्मी को क्या पूछता है मम्मी हम कौन होते थे क्या पूछता है मम्मी ह हम कौन होते ते उसकी मम्मी कहती बेटे किसी को मत बोलना किसी को ना बताना हम हिंदू होते ते तो बच्षा कहता है फिर अगला क्वैस्चन पूच्टा है क्या मम्मी अब हम हिंदूने रहे वो कहती है बेटे अब सब भी हिंदू इदर से खत्म कर दिये गए हैं मार दिये गए हैं हम चुप करके रहते हैं किसी को नहीं बताते के हम हिंदू के ठीक है अब उस बच्चे में अभी क्या थी चंगारी पुश करने की इच्छा वो बच्चा उस मम्मी को बोलता है बच्चा तो अब मैं पुनर सुर जीत करूंगा तो मम्मी कहती इसके लिए क्या-क्या आप त्याग करोगे पहले जे बताओ क्या-क्या त्याग करोगे जे बताईए अब आपको एक बात पता है पहले ना सबी लोग जितने मी पंड़त जी होते थे आप लोगों की तरह ही बड़ा जूड़ा रखते थे जैसे आपके बाल है ना कोई पंड़त बाल नहीं काड़ता था उस दिन उसने कहा कि अब मुझे दुख है मुझे दुख है कि मेरा दर्म खत्म हो गया है मुझे दुख है इसलिए मैं दुख में बाल काट रहा हूँ आपको पता है सारे पूर पूरे वाल कब काड़ते हैं इन्दू लोग कब काड़ते हैं पूरे वाल कड़ों कट देया जी इन्दू लोग जदों किसे दे कोई मर जंद है है ना जी जदों कोई किसे दे मर जंद है उदों पूरे वाल इन्दू लोग कट देया है रैट उसने वाल कट के शोटी जी पुनर सरजीत कर लूँगा निका जा बच्चा फिर इस तो बाद की हो या उसने क्या कि मैं उदों तक अपने पेरादे वेच जुत्ती भी नहीं पहना गा क्या कि क्या मैं जुत्ती भी नहीं पहना गा मैं खारते नहीं सौवागा अंतनू वो बच्चा चलिया जदों वो बुक्स लिखनीया शिरू कर दितियां सी बुक्स ओदे अंदर सी मैं हिंदूतर ममूर्तो सरजीत करना है ते जदों ओही बच्चा वड़ा होया ओबने शंक्रा अचारिया निके बच्चे ने किन्ना वड़ा काम कर देता क्यों कि ओदे अंदर एक चिंगारी सी साड़े अंद मेर जदों चिंगारी उन दिये मैं गल का रहा सी उचना करना अगे चलना पहली गल दूसरी गल असी जिन्दगी दे विच जिसने कोज बनना है उसनों सबतों जरूरी एक कम करना है